Hello Friends, तो आज का recipe इतना tasty है कि इसमें आपको पिज़्ज़ा अलग से बनाने का खाने का ज़रूरत नहीं है। इतना tasty बनेगा कि आपका पिज़्ज़ा बर्गर सारा का टेस्ट आपको इसी में मिलने वाला है। तो चलिए इस recipe को हम बनाते हैं। तो उसके लिए हमें चाहिए पानी। हमने थोड़ा सा गुनगुना पानी ले लिया है और गुनगुना पानी लेने के बाद हम इसमें क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम इसमें डालेंगे एक चम्मच शक्कर यानी चीनी और ये उसके बाद हम ईस्ट डालेंगे। तो इसमें एक चम्मच से थोड़ा सा कम हम ईस्ट ईस्ट लेंगे, हम ज़्यादा ईस्ट इसमें नहीं डालेंगे। तो आप देख सकते हैं बस इतना ही ईस्ट डाल के इसको अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो सबसे पहले हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, आप ये वीडियो कहाँ से देख रहे हैं ये हमें ज़रूर आप बता दीजिए कि ये वीडियो आप देख कहाँ से रहे हैं। तो फ्रेंड्स, हमने इसको मिक्स कर दिया। अब हम एक प्लेट वगैरह से इसको ढक के इसको हम तीन से चार मिनट के लिए हम छोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से फूल जाए। तो उसके पहले हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इससे पहले अब हमें ले लेना है। मैं यहाँ पे एक कप छोटे वाला कप से मैदा ले रही हूँ और मैदा लेने के बाद मैं यहाँ ले रही हूँ एक कप से थोड़ा सा कम गेहूँ का आटा। मैं दोनों मिक्स करके बना रही हूँ। आप अगर चाहे तो दोनों सिर्फ मैदा या सिर्फ गेहूँ का आटा से बना सकते हैं। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा सोडा डालेंगे, ये खाने वाला सोडा है। उसके बाद हम इसमें बेकिंग पाउडर डालेंगे, तो आधा चम्मच मैं इसमें बेकिंग बेकिंग पाउडर डाल रही हूँ। उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे और इसको हमें मिक्स कर लेना है। उसके बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हमने जो ईस्ट को फूलने के लिए रखा था तो ये आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये फूल चुका है। तो इसको चम्मच से चलाते हुए हम इसमें डाल देंगे। उसके बाद इसको हम अच्छे से पहले चम्मच से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। हमें हाथों से अभी मिक्स नहीं करना है, हमें स्पून से ही अभी मिक्स कर लेना है। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे दूध। हम दूध थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, जितना ज़रूरत हो उतना ही, क्योंकि हमें एकदम सॉफ्ट आटा गूंदना है। इसका एकदम से सॉफ्ट जैसे रोटी के लिए बनाते हैं ना, पिज़्ज़ा के लिए आप बनाते हैं, सेम तरीका का आटा हमें लगाना है। तो अब हम इसको हाथों से इस तरीके से अच्छे से हम इसको मसलते हुए इसको चिकना बना लेंगे। तो सबसे पहले हम इसको बना लेते हैं फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं। तो अब हम इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे। ये cooking ऑयल है जो आप खाना में यूज करते हैं। तो इसको डालने के बाद हमें थोड़ा सा इस तरीके से हमें इसको गूंद लेना है ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। और इसको गूंदने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये सच में बहुत ही ज़्यादा tasty बनता है। इसको एक बार ज़रूर आप ट्राई कीजिए। उसके बाद आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये रेडी हो चुका है। तो इसको हम इकट्ठा कर लेंगे इस तरीके से। और इस तरीके से करने के बाद हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा हम तेल डाल देंगे ताकि जब इसको हम रखेंगे तो ये सूखे ना। तो ऊपर से हमें तेल डाल के एक चम्मच के करीब इसको अच्छे से पूरा इस पर लगा देना है। और लगाने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इसको एक प्लेट वगैरह से अच्छे से हमें ढक के छोड़ देना है दो घंटे के लिए, ताकि ये अच्छे से आटा जो है ये फूल जाए। अब चाहे तो एक घंटे में भी ये रेडी हो जाता है, लेकिन मैं दो घंटे के लिए रख रही हूँ। उसके बाद हमें दो आलू लेना है। ये उबला हुआ आलू है, हमने दो आलू ले लिया है। और ये दो आलू को हम क्या करेंगे, मैसर से हम अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहे तो कद्दूकस भी कर सकते हैं, लेकिन मैं मैसर से ही इसको मैश कर रही हूँ।
तो इसको सबसे पहले हम अच्छे से मैश कर लेते हैं। और फ्रेंड्स, आप चाहे तो इसमें सब्जी, इस खाली सब्जी से भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इस, मैं आलू से बना रही हूँ। आलू से भी बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। उसके बाद इसको मैश करने के बाद मैं इसमें लच्छे के लच्छे में हमने जो प्याज काट के रखा है तो उसको हम डाल देंगे। उसके बाद प्याज डालने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा अदरक डालूँगी। अदरक का टेस्ट इसमें बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। उसके बाद चिली मिर्ची मिर्ची आप अपना अकॉर्डिंग डालें। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी धनिया। धनिया डालने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। तो मसाले में हम डालेंगे इसमें हल्दी, हल्दी कलर के लिए थोड़ा सा। उसके बाद चिली फ्लेक्स हम ये अपना अकॉर्डिंग आप डालें, कितना कम ज़्यादा तीखा खाना पसंद है। उसके बाद चाट मसाला और स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे। उसके बाद हम इसको क्या करेंगे, इसको अच्छे से हमें इस तरीके से मिक्स कर लेना है। तो सबसे पहले हम इसको इस तरीके से पहले हम मिक्स कर लेते हैं। तो इसको मिक्स करने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, तो आप देख सकते हैं ये मिक्स हो चुका है। अब हम इसको साइड में रखेंगे और हम ले लेंगे हमने जो वो आटा बना के रखा था, तो वो आप देख सकते हैं ये कितने अच्छे से ये एकदम से फूल गए हैं। तो इसको हमें क्या करना है फ्रेंड, हाथों से हमें इस तरीके से इसको हमें थोड़ा सा इसको हमें गूंद लेना है, चिकना बना लेना है और थोड़ा सा इसको हम पहले गूंद लेते हैं। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमने दो ही घंटा रखा था और ये एकदम से अच्छे से फूल गया है। तो इसको आप इससे चाहे तो आप कुलचा भी बना सकते हैं, पिज्ज़ा का भी बना सकते हैं, आप इसे बहुत कुछ बना सकते हैं ये आटे से। उसके बाद इसको हम लेंगे, हम इसको तीन भागों में बांट लेंगे। हम इसको छोटा-छोटा नहीं करेंगे, बड़ा-बड़ा ही करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको तीन भागों में बांट लेते हैं फ्रेंड्स। उसके बाद हमें क्या करना है, हमें इस पे लेना है थोड़ा सा सूखा आटा यानी मैदा। इस पे हमें छिड़क के हमने जो वो इसका पोर्शन बना के रखा था लोई, उसको हमें थोड़ा सा इस तरीके से हमें राउंड कर लेना है। और राउंड करने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, इस तरीके से थोड़ा सा चिकना करके हम इस पे इसको बेल लेंगे। जैसे आप रोटी बनाने के लिए बेलते हैं, रोटी बेलते हैं, उसी तरीके से बेलना है, लेकिन हमें थोड़ा सा मोटा रखना है, हमें इसको पतला नहीं रखना है, मोटा ही हमें इसका रोटी बेल लेना है। तो सबसे पहले इसको बेल लिया हमने, एक बेल लिया है, तो अब हम इसको पहले साइड में रख देंगे और दूसरे वाले को हम बेल लेते हैं। तो हमने एक बड़ा बेला है और एक अब मैं बेलूँगी वो छोटा बेलूँगी। तो आप देख सकते हैं हमने दो बना लिया है, एक बड़ा और एक छोटा। और मोटा आप देख सकते हैं कितना है मोटा, ज़्यादा हमने पतला भी नहीं और ज़्यादा मोटा भी नहीं हम रखा है। उसके बाद हम क्या करेंगे, छोटे वाले को हम पहले साइड कर लेंगे। इस तरीके से आप इसको फोल्ड करके साइड रख लीजिए और बड़ा वाला जो है उसको हम ले लेंगे। और इस पे हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इस पे लगा लेंगे पिज़्ज़ा सॉस। तो इस पे हम पिज़्ज़ा सॉस लगा लेते हैं। अगर आपके पास पिज़्ज़ा सॉस नहीं है तो आप टमाटो केचप हो या टमाटो सॉस है वो भी आप लगा सकते हैं, उससे भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो इस पे हम पिज़्ज़ा सॉस अच्छे से लगा देते हैं। पूरा साइड में हम नहीं लगाएंगे, हम बीच में ही थोड़ा-थोड़ा पोर्शन हम छोड़ के तब लगाएंगे। तो इसको लगाने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हमने जो वो आलू का मसाला बना के रखा था वो ले लेंगे। तो हमने यहाँ पे तीन चम्मच ले लिया है। आप कितना छोटा बड़ा बना रहे हैं उसके हिसाब से आप ले लीजिए। उसको भी हमें सेम तरीके से फैला लेना है, जैसे कि हमने ये सॉस फैलाया है उस तरीके। उसके बाद हमने यहाँ पे मोज़रेला चीज़ है तो वो हमने कद्दूकस पहले से ही कट करके रख लिया था, तो वो हमें अच्छे से डाल देना है। और उसके बाद हमने छोटा वाला जो रखा था रोटी बेल के, उसको इस पर रख के हमें इस तरीके से इसको दबा लेना है। तो चारों तरफ से अच्छे से हमें इसको दबा देना है ताकि जब हम इसको मतलब पकाए तब ये खुले ना, क्योंकि हम हमने इसमें चीज़ डाला है। और उसके बाद हम एक फॉग वाला स्पून लेंगे, ये नूडल्स खाने वाला, थोड़ा थोड़ा छेद कर लेंगे ताकि ये फूले ना, फूल के ये फटे ना। तो इस तरीके से करने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हम ले लेंगे थोड़ा सा पानी और इसके साइड साइड से हमें थोड़ा सा पानी लगा देना है ताकि हम जब इसको चिपकाएंगे तो ये अच्छे से चिपक जाए और खुले ना। तो इसको लगाने के बाद हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, अब हम इस तरीके से लेंगे और इसके ऊपर हम इसको अच्छे से चिपकाते जाएंगे। तो अच्छे से हमें इस तरीके से इसको इस तरीके से करके फोल्ड कर करके इसको अच्छे से चिपका लेना है। थोड़ा सा इस तरीके से हमें हाथों से दबा देना है, हमें ज़्यादा नहीं दबाना है, थोड़ा सा ही दबाना है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, हमने ले लिया है एक पैन। पैन को हमने पहले से गर्म करने के लिए रख दिया था। हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, हमें मीडियम गर्म रखना है। गैस का फ्लेम हमें एकदम लो, आप देख सकते हैं फ्लेम, बस इसी तरीके से हमें रखना है। और अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, हमने जो इसको बना के रखा है वो हम लेंगे अच्छे से, आराम से आप लीजिए और इस पैन में आप इसको आराम से रख दीजिए। और रखने के बाद इसको अच्छे से ढक लीजिए। ढक के हमें अच्छे से एकदम मीडियम फ्लेम पे इसको हमें एक साइड से पहले इसको पकने देना है। तो हम इसको ढक लेते हैं। और तेल आप कम ज़्यादा अपना हिसाब से कर सकते हैं। आप चाहे तो इसको बटर में भी बना सकते हैं, नहीं तो तेल में भी बना सकते हैं, घी में भी बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये एक साइड से हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऊपर से सूख जाए उसके बाद हम इसके ऊपर से थोड़ा थोड़ा तेल लगा देंगे इस तरीके से, ताकि हम जब पलटे तो दोनों साइड से अच्छे से ये पक जाए। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स ये हो गया है। तो अब हम इसको आराम से पलट लेंगे, ज़्यादा इसमें ये नहीं करना है, एकदम आराम से हमें पलट लेना है। तो सेम अभी ये पूरा ये साइड से भी नहीं हुआ है, तो वो साइड से भी हम पहले होने देते हैं। तो आप देख सकते हैं वो साइड से भी ये हो चुका है। तो अब हमें क्या करना है, इसे भी हमें आराम से इस तरीके से हमें पलट लेना है। आराम से पलटिए क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं, तो कहीं ये टूट ना जाए, तो इसके लिए इसको आराम आराम से हमें इस तरीके से पलट लेना था। आप इसका कलर और लुक देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है।
और चीज़ जो था वो भी बाहर नहीं आया है। तो फ्रेंड्स ये दोनों साइड से पक के एकदम रेडी हो चुका है और बहुत ही ज़्यादा tasty खा देखने में लगता है। तो इसको अब हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कीजिए और उसके बाद इसको हम एक प्लेट में लेंगे और पिज़्ज़ा कटर हो, हो या आपके पास चाकू हो, कुछ भी आपको पास है वो जो भी है उससे आप इसको कट कीजिए और सॉस के साथ खाइए। ये बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। तो सबसे पहले मैं इसको काट लेती हूँ। तो काटने के आप देख सकते हैं इस कितना सॉफ्ट कितना बना है और ये सच में खाने में भी बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। तो फ्रेंड्स इसको आप एक बार ज़रूर बनाइए और खाइए और बच्चों को भी दीजिए, बच्चों को भी ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। आप देख सकते हैं इसका अंदर का फीलिंग देख सकते हैं कितना अच्छा बना है। तो इसको बनाइए, खाइए। तो तब तक के लिए बाय।